पाली पढ़ना सीखो भाग चार जो तीसरण और जो पंसील है उसका एक सिस्टम होता है उसका एक तरीका होता है उसका जो दिक्कू या जो कोई अच्छा जानकार होता है जब आपको पंसील और तीसरण देता है तो उसका एक नियम आवली होती है जिस नियम के तहत में ये दिये जाते हैं पाली के अंदर वो बोलते हैं और पाली के अंदर ही आप जवाब देते हैं तो पाली को अच्छी तरह से उसको सीख लें कि आप क्या बोल रहे हैं आपका एक्षेंट अच्छा होना चाहिए सबसे पहले तीसरण सीलांग की याचना होती है यानि जो तीसरण के और जो सील के अंग हैं उनकी याचना होती है रिक्वेस्ट होती है सील के अंग मतलब पार्ट ओफ सीला जो होते हैं और जो आपका तीसरण होता है जो तीन सरण होती है, उनका नियम होता है, कैसे करते हैं, सिस्सो, सिस्सो माने सिस्से, यानि कि जो सामने बैठा है, उसको सिस्से कहते हैं, सिस्सो का मतलब है, सीखने वाला, इसको सेखिय भी बोलते हैं, सिस्सो, सिस्सो का मतलब है, जो भिको का सिस्से है, खास्ता उससे है, या उपासको भी हो सकता है या उपासिका भी हो सकता है तो सिस्सो या उपासक या उपासिका कैसे कहता है कैसे कहता है उपास अहंग भंते ए और है के बाद में अंग है अहंग भंते ती सरनेन सहे पंच सीलंग ती सरनेन सहे पंच सीलंग धंबंग याचामी अनुग अहंग कत्वा सीलंग देत में भन्ते यानि कि जो उपासक है या उपासी का है या जो सिस्सो है वो क्या कहता है ओकास ओकास का मतलब अफकास दें मुझे टाइम दें या में तरध्यान दें देखें अहंग भन्ते अहंग भन्ते का मतलब है भन्ते मेरी तरफ मैं अहंग माने मैं होता है ती सरनेन सह पंच सीलंग ती सरनेन यानि कि तीन सरन के साथ में सह पंच सीलंग साथ में सह माने साथ में पंच सीलंग पंच सीलंग दो सब्द हैं पंच सीलंग धंबंग याचामी अनुग हंग कत्वा सीलंग देथ में भनते फिर इसको दुतियंपी बोलते हैं वही सेम रिपीट करते हैं अहंग भनते ती सरनेन सहे पंच सीलंग धंवंग याचामी अनुग हंग कत्वा सीलंग देथ में भनते फिर इसको तिवारा बोलते हैं ततियंपी करके ततियंपी एहं यानि एहं भंते ती सरनेन सहे पंच सीलंग धंवं याचामी अनुग हंग यह जो अनुग हंग है इसको दो सब्दों में तोड़ेंगे अनुग हंग, तब यह पूरी तरह से सही बोला जाएगा अनुग हंग, कत्वा, सीलंग, देथ में भंते जो आचारी हैं, जो भिक्कू हैं वो बोलेंगे यमहंग, वदामी, तंग वदेही फिर जो उपासा के सिस्से है वो बोलेगा आम भंते और उसके बाद आरंभ होगा उसके बाद में ये जब तीन वार आप नमन करेंगे नमस्कार करेंगे तो फिर आएगा जो तीन सरण है बुद्ध की सरण और ये तीन वार आएगा तीनी वार आप याशना करते हैं और तीनी वार ये आता है उसके बाद आता है पंचसील पंचसील आने के बाद क्योंकि जब ये तीन सरण आपकी समाप्त होंगी तो आपका जो टीचर है जो भिक्कु है वो कहेंगे ती सरण गमनंग संपूनंग यानि तीन सरण गमनंग ती सरण गमनंग संपूनंग आप कहेंगे आम भंते आम भंते का मतलब है हाँ भंते फिर आपका पंचसील सम आदान स्टार्ट होगा यानि पंचसील सम माने बरावर पूरी तरह से अच्छा और आदान का मतलब देना ये घ्रण करना तो वो आपको दिया जाएगा जो आप घ्रण करेंगे और ठीक वैसे आएगा जैसे मैंने पहली वीडियों बताया है पानाती पाता वेर मनी सिख्खा पदन समादियामी अदिन दाना वेर मनी सिख्खा पदन समादियामी कामेसू मिच्छा चारा वेर मनी सिख्खा पदन फिर जो आपके आचारियों हैं जो आपके टीचर हैं जो आपके भिक्कु हैं वो कहेंगे और इस पिकार आप कहेंगे और इस पिकार सभी जो सत्ता है वो सुखी होने की बात कहके ये जो तीन सरण हैं और वो पूरे हो जाते हैं आप इसको याद करने हैं मैंने यहां इसको दिया हुआ है आगे इसके बाद में मैं आपको बुद्ध बंदना धमदना और जो यतनतत है उस समय के करके आपको बताऊंगा अभी मैं आपको सिर्फ पाली पढ़ना इसमें चोगी आपको पाली सब्दों के हिसाब से अच्छी तरह से बोलने आ जाए और जब जहां कहीं बिक्कू या कहीं आप इसकी बंदना करें तो आपको सब्द याद रहें वही मैं आपको बता रहा हूँ अर्थ के लिए आप दूसरी वीडियो देख सकते हैं उसे मैंने पूरे अर्थ बताय हुए है धन्यवाद आप सभी से ये निविदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धमकी वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में कनवर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छाबनी चाहिए या इसकी जो ओडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए तो आपको liberty है, आपको छूट है ये सभी copyright free है आप अपने facebook पे, अपने page पे अपने tutor पे, या अपने handle पे या link को कहीं भी share कर सकते हैं कहीं भी चला सकते हैं, आप youtube पे चला सकते हैं अपने नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिसल लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सबका है, हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है, या महापुर्स्व का है उनी की बात को सलभासा में बताते हैं हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद गर्तन शर्णन गच्छामे धम्वन शर्णन गच्छामे संघन शर्णन गच्छामे धम्वन शर्णन गच्छामे धम्वन शर्णन गच्छामे संघन शर्णन गच्छामे बतं शर्णन गच्छामे